Laws of Motion की थियरी के सवाल जो तीन लॉज से आते हैं, करने का तरीका सिंपल होता है, हमेशा पेन लगाओ और उसको आगे बढ़ाओ। तीनों का सम जीरो होना चाहिए, एक्स प्लस वाई प्लस जो जेड फोर्स बोलो ये हो जाना चाहिए जीरो। एक्सेलरेशन डायरेक्ट कैसे निकालते हैं? हमेशा स्लोप के साइड क्या लगता है, साइन थीटा लगता है। तो ये फेमस सवाल एससीबी का सवाल है, एक ही सवाल है इस टाइप का, और इसका फिक्स सॉल्यूशन होता है। अच्छा पार्टी मजा मा कैसे हो? Thirty minute revision NLM laws of motion start करते हैं, छटाक से चालू करेंगे, ठीक है। चलो फर्स्ट टॉपिक है Laws of Motion की थियरी के सवाल जो तीन लॉज से आते हैं। डायरेक्ट थियरी के सवाल आते हैं। पहला लॉ बोलते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया है, जो बताता है फोर्स जो है और कब फोर्स का क्या बताता है, इंडिपेंडेंस ऑफ फोर्स समझाता है फर्स्ट लॉ, ठीक है। इनर्शिया प्रोपोर्शनल टू मास होता है, इसका मास ज्यादा उसका इनर्शिया ज्यादा। लॉ क्या बोलता है, जो रेस्ट पर जो रेस्ट पर रहेगा, जो चलता है वो चलता रहेगा जब तक एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता। डायरेक्ट डायरेक्ट बात, तीन पॉइंट सिंपल लॉ के। चलिए सेकेंड लॉ क्या बताता है, सेकेंड लॉ बताता है कि जो force is equal to mass into acceleration है, या बेटर फोर्स बराबर डीपी बाई डी होता है, जो मास इनटू एक्सेलरेशन होता है अगर मास कांस्टेंट होता है तो। ये आपको सेकेंड लॉ बोलता है, ठीक है। फोर्स बराबर मास सिर्फ तब वैलिड होता है जब मास कांस्टेंट है। करेक्ट क्या है, डीपी बाई डी टी, ठीक है। दिस इज रॉन्ग, करेक्ट है। इसको इसके लिए लेते ताकि आप इसको लिख के काट सको, ज्यादा अप्रोप्रिएट ये वाला है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट लॉ होता है ये सेकेंड वाला, क्योंकि फर्स्ट और थर्ड लॉ से डिराइव हो सकते हैं। थर्ड पॉइंट अपना थर्ड लॉ का है, क्या बोलते हैं कि इक्वल एंड अपोजिट फोर्स, इसको एक्शन रिएक्शन लॉ भी बोलते हैं, एक्शन रिएक्शन लॉ। और ये क्रिएशन ऑफ फोर्स होता है, कैसे फोर्स बनता है, कैसे लगता है, किस डायरेक्शन में लगता है। बात समझ में आया बेटा? तो सिंपल सिंपल तीन लॉ से पॉइंट है और तीन लॉ के क्वेश्चन होते हैं। क्वेश्चन के साथ गाड़ी चलते चलते रुक गई, घोड़े चलते चलते रुक गया, जल्दी से झटके से चालू हुई, झटके से कम हुई, ये सारे के सारे फर्स्ट लॉ के क्वेश्चन होते हैं। करने का तरीका सिंपल होता है, हमेशा पेन लगाओ और उसको आगे बढ़ाओ। बोला चलते चलते रुक गया, तो चलते चलते अगर कोई चीज़ रुक जाएगी, एक्सेलरेशन होते तो जीरो हो गया, तो हमेशा जो कॉन्टैक्ट में है वो रुक जाएगा, दूसरा वाला पार्ट जाता रहेगा तो फट मुंह के बल गिरेगा। और झट से चालू हो जाएगा तो क्या होगा, ऊपर वाला रेस्ट पे रहेगा, झट से आगे बढ़ गया तो पीछे गिरेगा। सिंपल सवाल, डायरेक्ट सवाल आते हैं। टाइप वन। टाइप टू आते हैं सेकेंड लॉ के न्यूमेरिकल्स बेटा। सेकेंड लॉ फोर्स बराबर डीपी बाई डी होता है, ये बराबर माँ हो जाता है अगर क्या होता है मास कांस्टेंट, नहीं तो Variable Mass लास्ट टॉपिक होता है। सिंपल क्वेश्चन होता है तो मुश्किल क्वेश्चन होते हैं, डायरेक्ट सवाल होते हैं बेटा। कैसे करते हैं इसमें क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, पहले तो डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो फोर्स आ जाएगा, और इंटीग्रेशन डीपी बाई डी करोगे, इंटीग्रेशन कर दोगे फोर्स का तो इससे चेंज इन मोमेंटम या फिर इंपल्स निकल के आता है। इंपल्स क्या होता है, चेंज इन मोमेंटम या फोर्स अपॉन में टाइम। सेकंड क्या बनता है बेटा, सेकंड बनता है अगर आप पीटी ग्राफ का स्लोप निकालोगे तो फोर्स आ जाएगा बेटा। इसमें कई बार वीटी ग्राफ दे देते हैं बेटा, याद रखना, वीटी ग्राफ का स्लोप निकालते हैं थीटा, तो ये फोर्स नहीं होता, ठीक है। इस केस से फोर्स क्या हो जाएगा, मास इंटू टेन थीटा।
क्योंकि वीटी ग्राफ का स्लोप क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है बेटा, तो माँ बराबर फोर्स आ जाता है। सेकेंड क्वेश्चन क्या आता है बेटा, फोर्स टाइम ग्राफ पे बनते हैं। फोर्स टाइम ग्राफ को इंटीग्रेट करोगे बेटा तो इसके जो फोर्स टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है उसे क्या निकल के आता है बेटा, इंपल्स या चेंज इन मोमेंटम, ठीक है। अगेन वही सिंपल सा चीज आपको पता होनी चाहिए, अब तो कितनी बार कर लिया है। ऊपर का एरिया पॉजिटिव, नीचे का एरिया नेगेटिव होता है। सेम वे में यहाँ पे कई बार एटी ग्राफ दे देते हैं बेटा, ठीक है। तो एटी ग्राफ का एरिया मैं आपको क्या मास मल्टीप्लाई करोगे तो फोर्स बन जाएगा ये। तो यहाँ पर जो होता है इंपल्स या चेंज इन मोमेंटम क्या निकल के आता है, मास मल्टीप्लाइड बाय एरिया, क्योंकि मास मल्टीप्लाई करने पे एक्सेलरेशन एम ए का फोर्स बन जाएगा। तो ये डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स होते हैं बेटा जो सेकेंड लॉ के ऊपर आते हैं। बात समझ में आ गई, इजी इजी चीज हो जाती है। कई बार डायरेक्ट कर देते हैं M, M V two minus M V V one by T, change in momentum upon में टाइम इम्पल्स फोर्स होता है। डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल बनते हैं, टफ नहीं है, इजी इजी चीजें। जल्दी करो आगे बेटा। आते हैं टाइप थ्री क्वेश्चन पे। टाइप टू टाइप थ्री होता है Ball Momentum के क्वेश्चन। इसमें ऐसा होता है कि बॉल आके टकरा रही है स्पीड you से, वापस भी जा रही है अगर यू से, तो चेंज या पहली चीज में तो अगर टकरा के नीचे गिर गई तो चेंज इन मोमेंटम क्या, क्या हो जाता है, एम यू से जीरो हो गया, अपन सिर्फ पॉजिटिव लेके चल रहे हैं। फोर्स क्या होता है, चेंज इन मोमेंटम अपॉन में टाइम एम यू बाई टी। और अगर टकरा कर वापस चली गई गोल घूम के यू सेम स्पीड यू से, उस केस में क्या हो जाएगा बेटा, मोमेंट फोर्स मोमेंटम का चेंज टू टाइम्स एम यू हो जाएगा, डबल लगेगा, फोर्स भी कितना लगेगा, डबल लगेगा, तो two M U by T, momentum का चेंज अपॉन में टाइम। तो ये वाले सवाल होते हैं बेटा। एक डायरेक्ट आ जाती है बेटा, एक ऐसे थीटा एंगल पे आ जाती है। अगर यहाँ से यू आया थीटा एंगल पे और टपक के नीचे टपक गया तो वही चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाएगा, यू की जाके एम यू का कॉस थीटा, और फोर्स क्या हो जाएगा यही, अरे M U cos theta upon में टाइम। सिमिलरली यू से आया थीटा पे टकराया और यू से चला गया थीटा पे ही, तो वही चेंज इन मोमेंटम डबल हो जाएगा, two M U cos theta, और फोर्स क्या जाएगा, two M U cos theta upon T time T. बेटा रखना का थीटा वर्टिकल से लेते ना कभी, इसमें हॉरिजॉन्टल से लिया है तो साइन का कॉस हो जाता है और कॉस का साइन हो जाता है, तो फॉर्मूला सेम रहेंगे, बस साइन कॉस बदल जाता है, ठीक है। और थर्ड केस इसके अंदर क्या बनता है टाइप थ्री में बेटा, इसमें अगर ऐसा आ रहा है यू से आया और वी से चला गया, तो आपको चेंज इन मोमेंटम के लिए क्या करोगे बेटा, ऐड करोगे, सब्ट्रैक्ट मत करना, ठीक है, M U plus M V, और फोर्स में क्या करेंगे, M U plus M V by T, क्योंकि वेक्टर में वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बेटा। सेम वे में अगर यू आ रहा है थीटा पे और वी जा रहा है फाइव पर, तो सिमिलरली चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाएगा, again M U cos theta plus M V cos phi by T, और फोर्स क्या जाएगा, यही चेंज इन मोमेंटम, अब सॉरी चेंज इन मोमेंटम ये हो गया, अपॉन में टाइम कर दोगे फोर्स आ जाएगा बेटा। अगेन वही सेम, वर्टिकल से थीटा या दे रखा है तो कॉस का साइन हो जाती है। तो डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं Ball Momentum के ऊपर जो आते हैं। टाइप फोर क्वेश्चन क्या होते हैं बेटा इसके अंदर, Equilibrium पे डायरेक्ट आते हैं कि either body is at rest और मूविंग विद कांस्टेंट वेलोसिटी, इसको क्या बोलते हैं, Equilibrium बोलते हैं। कि या तो बॉडी रुकी पड़ी है रेस्ट पे या कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है। Equilibrium में जनरली कंडीशन क्या होती है बेटा, फोर्स नेट जीरो होता है, सब फोर्स जीरो, सब फोर्स जीरो हो नॉट नेसेसरी, ठीक है, टोटल मिला के जीरो होना चाहिए, अलग अलग एग्जिस्ट कर सकता है। इसमें सिंपल सवाल, एक तो tug of war type question होते हैं बेटा कि भैया अगर यहाँ पे अगर ये दस न्यूटन का फोर्स लगा रहा है और इधर से भी बंदा जो है दस न्यूटन का फोर्स लगा रहा है तो टेंशन भी दस न्यूटन ही होती है बेटा, ठीक है, ऐसा नहीं होता कि टेंशन अलग चली जाती है। डायरेक्ट सवाल होते हैं, ठीक है। इसके अगले डायरेक्ट सवाल आते हैं लटके हुए मासेस के, जैसे यहाँ पे अगर मास एम है, यहाँ पे थ्री एम है, तो यहाँ टेंशन अगर एम जी हो जाएगी तो यहाँ टेंशन थ्री नहीं, टोटल दोनों का मिलाओ चार एम जी हो जाती है इसमें टेंशन। सेम वे नॉर्मल वाले सवाल डायरेक्ट डायरेक्ट बनते हैं बेटा। ये मास एम है, ये थ्री एम ले लो, तो यहाँ नॉर्मल एम जी होगा, पर यहाँ पे नॉर्मल फोर एम जी, क्योंकि दोनों का मास चढ़ रहा है ना, तो यहाँ नॉर्मल फोर एम जी हो जाएगा। तो ये वाला डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं, ईजी सवाल होते हैं बेटा, याद रखना बेटा। नॉर्मल और रिएक्शन सेम फोर्स नहीं होता, normal is equal to reaction अलग अलग होते हैं। Normal only when friction is zero, तो याद रखना दोनों सेम नहीं होते, अलग अलग फोर्स होते हैं। नॉर्मल रिएक्शन एनएलएम के सवाल में बराबर चलता है जब तक फ्रिक्शन नहीं आता, फ्रिक्शन आ जाएगा बदल जाएगा। फ्रिक्शन के लिए अपन अलग लेक्चर करेंगे, ठीक है, ये अभी प्योर एनएलएम का लेक्चर है। तो ये टग ऑफ वॉर वाले सवाल होते हैं बेटा, ठीक है, इनमें गड़बड़ मत करना। ऐसे सिंपल सिंपल सवाल होते हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर निकल के आते हैं इन सवालों का, ठीक है, ये डायरेक्ट सवाल होते हैं। कई बार से अजीब अजीब फोर्स है, तीन चार फोर्स दे दिया अलग अलग, ठीक है, तो आप क्या करोगे, सारे फोर्स एक्स में बैलेंस करो, फिर सारे फोर्स वाई में बैलेंस करो, तो आपका Equilibrium निकल के आ जाता है, ठीक है। डायरेक्ट डायरेक्ट चीजें होती है। तो ये टाइप फोर क्वेश्चन होता है जो डायरेक्ट डायरेक्ट आते हैं। टाइप फाइव में आता है Lamis Theorem. Lamis Theorem पे सवाल कैसे बनेंगे बेटा, तीन फोर्सेस होंगे हमेशा Lamis Theorem में। आप इसको बोलो फोर्स वन, फोर्स टू, फोर्स थ्री। वन के अपोजिट एंगल थीटा वन, टू के अपोजिट थीटा टू, थ्री के अपोजिट थीटा थ्री। तो आप डायरेक्ट कर सकते हो F one by sine theta one बराबर F two by sine theta two बराबर F three by sine theta three. Direct चीजें होती है बेटा, इसमें कुछ चीजें इंपॉर्टेंट होती है। साइन नाइन्टी माइनस थीटा हो या साइन नाइन्टी प्लस थीटा हो, दोनों कॉस थीटा होता है।
ये यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लगता है। और साइन 180 माइनस थीटा हो तो हो जाता है साइन थीटा ही रहता है। इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है इसको सॉल्व करने में। फिर वैल्यूज साइन 30, साइन 60, साइन 45, ये वैल्यूज बड़ी इंपॉर्टेंट है। साइन 0, साइन 90, ये बराबर होता है साइन 180 के, ये बराबर होता है साइन 150 के, वही वन वन एट्टी माइनस थीटा करे जा रहा हूँ। साइन 120 के साइन 45, 135 के बराबर हो जाएगा, साइन 90 का 1 हो जाता है जी, जीरो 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 हो जाएगा। 30 वाला वन बाई टू, सिक्सटी वाला root three by two, one thirty five वाला वन बाई रूट टू या हाफ रूट टू, ठीक है। इसके अलावा sine 37, sine 53 important value होती है इसमें सॉल्व करने में बेटा। क्या होता है, इसकी वैल्यू हो जाती है साइन 37 53 की वैल्यू कितनी हो जाती है बेटा, थ्री बाई फाइव और four by five. These are all important values. और कॉस की भी सब वैल्यूज ये इंपॉर्टेंट होती है, तो ये बड़, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, याद रखना अपने को इन चीज़ों को। बहुत टफ नहीं होता पर याद रखना ज़रूरी इनको, तभी आप लामिस के सवाल कर पाओगे। लामिस के लिए इतना मैथ्स लगता है। फिर लामी का एक स्पेशल टाइप होता है टाइप 6, जिसको बोलते हैं लामी आंटी या लामी 90। इसमें दो एंगल 90 पे होते हैं बेटा, और तीसरा वाला ऐसा होता है, ये ऐसा बना लो आप, ठीक है। इसको एक्स इसको वाई बोल लो। यहाँ से एंगल अगर थीटा, इसमें tan theta word with vertical पूछते हैं बेटा, तो ये एक्स बाय वाई निकल के आता है। इसका बहुत जगह Physics में बहुत सारा इस्तेमाल होता है। इसमें और बहुत सारी बातें होती है। देखो क्या हो सकता है, तीनों का सम जीरो होना चाहिए, एक्स प्लस वाई प्लस जो जेड फोर्स बोलो ये हो जाना चाहिए जीरो, ये जेड है, या पाइथागोरस लगा सकते हो, जेड स्क्वायर बराबर X square plus Y square. तो सारे सवाल इसके अंदर आपको बन निकालने को आ जाते हैं। तो टफ सवाल नहीं होते बेटा, पर थोड़ा निकालना पड़ता है बहुत बार। इसका कई जगह पे Physics में इस्तेमाल होता है लामी आंटी का। Lami aunty one of the most important theorem है। नॉर्मल टेंशन, Pseudo-Force सब जगह पर ये लगती है। These are all for doing fast calculation बेटा। एक इंपॉर्टेंट टाइप का सवाल बहुत आता है इसके अंदर, वो आता है धागा का, कि ऐसे धागा है, धागे पे मैंने कुछ मांस बांध दिया, ठीक है, तो इसमें भी लामी का काफ़ी इस्तेमाल होता है, ठीक है। धागे पे मांस बांध दिया तो धागे के पे मांस मार दिया, लामी का इस्तेमाल हो जाता है। टेंशन एम जी हो जाएगी, इधर इधर टेंशन टी वन टी टू निकालने को बोलते हैं, ये काफ़ी लामीस लगता है इसमें भी। तो अगेन वही सिंपल डायरेक्ट लाइन लामीस लगा के कर सकते हो। इंपॉर्टेंट केस होता है, अगर ये मैंने बोला धागा बांधने के बाद भी वायर एकदम स्ट्रेट है, एकदम पूरा दम पूरा एंगल 180 डिग्री है, तो मुझे इस केस में फोर्स बराबर इनफाइनाइट फोर्स लगाना पड़ेगा, या टेंशन जो होगी वो इनफाइनाइट होगी, क्योंकि पॉसिबल नहीं है धागे के कुछ भी डालोगे नीचे झुकेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। और अगर मैंने लगाया लगभग मिनिमम फोर्स, उस केस में ये एंगल ऊपर जीरो डिग्री हो जाएगा, ये पूरा ऐसा गिर जाएगा मास है। तो ये कुछ स्पेशल केसेस होते हैं लामीज के जो डायरेक्ट होते हैं। मैक्सिमम फोर्स इनफाइनाइट लगाऊंगा तो ऐसा होगा और मिनिमम फोर्स लगाऊंगा तो ये ऐसा हो जाएगा। ठीक है बेटा, बात समझ में आई? तो बड़ा इजी सवाल होता है, इसमें कुछ भी मुश्किल मुश्किल होता नहीं है। एक सेकेंड, तो बड़ा आसान सा सवाल हो जाता है, सारे के सारे स्पेशल केसेस होते हैं। Maximum force infinite, minimum force ऐसा जीरो एंगल। तो अपन ये भी बोल सकते हो इसमें कि जब भी एंगल थीटा होता है, यहाँ फोर्स लगाते हो, फोर्स इन्वर्स होता है थीटा का। फोर्स कम लगाओगे थीटा जीरो, फोर्स जितना लगाओगे उतना थीटा बढ़ता जाएगा। ठीक है, सिंपल सी बात होती है, बहुत मुश्किल नहीं होता। अगला आता है Push and Pull टाइम या निमोड़ा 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 वाले सवाल होते हैं। ये भी बड़े आसान सवाल होते हैं, टफ नहीं होते बेटा। सिंपल सा रूल होता है बेटा, यहाँ मास अगर है M one M two, force F से खींच रहे हो या सिमिलरली यहाँ पुश कर रहे हो आप एफ फोर से एम वन एम टू, तो नॉर्मली आप टेंशन की जो वैल्यू होती है वो क्या निकल के आती है, फ्रैक्शन ऑफ एक्स, मतलब फ्रैक्शन ऑफ मास पुश्ड या पुल्ड इनटू फोर्स। तो इसमें दोनों में ये एम टू को खींच रहा है ये वाला टेंशन, और ये वाले नॉर्मल एम टू को धक्का दे रहा है, तो M two upon total mass M one plus M two into force F लग जाता है। जो सिंपल सवाल होते हैं तो मुश्किल नहीं होते, डायरेक्ट सवाल होते हैं। निमो निमोड़ा निमोड़ा कंसेप्ट से बहुत फास्ट स्पीड में सवाल हो जाते हैं। सेम सवाल ऐसा आ जाता है कई बार, फॉर लेट्स से एग्जांपल ये टेन है, ट्वेंटी है, ठीक है, थर्टी है, इस टाइप के जो सवाल बनते हैं। अब आपने फोर्स लगा दिया यहाँ पे वन ट्वेंटी न्यूटन का, ठीक है, इधर फोर्स लगा दिया आपने लेट्स से सिक्सटी न्यूटन का, तो कैसे सॉल्व करते हैं बेटा? तो हमेशा इसमें निकालने का तरीका होता है एक्सेलरेशन निकाला जाता है, फोर्स नेट अपॉन में मास से, टोटल से। तो वन ट्वेंटी इधर लगा, सिक्सटी इधर लगा, टोटल मास भी शायद सिक्स है, सिक्सटी है, तो एक्सेलरेशन आपका two sixty by six one निकल के आ जाएगा। इसको बोलेंगे निमोड़ा निमोड़ा निमोड़ा, वन न्यूटन पर केजी, मतलब हर किलो पे एक न्यूटन खा रहा है ये एक तरीके से देखो तो। आप देख सकते हो थर्टी न्यूटन यहाँ खा जाएगा, यहाँ ट्वेंटी न्यूटन का चेंज आएगा और यहाँ टेन न्यूटन का चेंज आएगा। छोटे वाले साइड से चलो ऐड करते जाओ, सिक्सटी प्लस टेन सेवेंटी, तो यहाँ टेंशन सेवेंटी आ गई, सेवेंटी में ट्वेंटी का चेंज आया नाइन्टी, यहाँ टेंशन नाइन्टी आ गई। इसमें देखो ऐड करो कि थर्टी, हमेशा वन ट्वेंटी आना ही चाहिए। तो ये एकदम डायरेक्ट सवाल होते हैं, निमोड़ा कंसेप्ट है, बहुत स्पीड में सेम सवाल सॉल्व हो जाते हैं वाले। तो बहुत फास्ट तरीका होता है करने का सवाल, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती इन सवालों में। अगले चीज़ पे जाते हैं बेटा, तो टाइप एट है Pseudo-Force के क्वेश्चन। Pseudo-Force के चार टाइप के सवाल आते हैं। पहले दो टाइप होते हैं, मंकी वाले, बंदर वाले और लिफ्ट वाले। तो अगेन सिंपल कंसेप्ट होता है बेटा, ऊपर एक्सेलरेशन, देखो सिंपल कंसेप्ट क्या है, कभी एक्सेलरेशन ए होगा, Pseudo-Force की वैल्यू क्या होती है, force pseudo is mass into acceleration A पलट पलट के एक्सेलरेशन इस तरफ लगेगा ये, ठीक है, ये इस तरफ तो माँ इस तरफ लगता है। मंकी और लिफ्ट इन सब सवालों में क्या होता है, बंदर ऊपर चल रहा है, ठीक है, बंदर है ऊपर चल रहा है इधर, या लिफ्ट में आप चल रहे हो, या देखो अगर जीरो एक्सेलरेशन है या वेलोसिटी बोल दे रखी है ऊपर नीचे, मतलब कांस्टेंट है, तो Pseudo-Force नहीं लगता है, नो Pseudo-Force. ठीक है, कई बार से दे देंगे ऊपर गया तीन दो मीटर पर सेकेंड से, घबराना मत, नहीं लगेगा। सेकेंड स्क्वायर होगा तो एक्सेलरेशन होगा, यूनिट का ध्यान रखना। अब अगर ऊपर एक्सेलरेशन नहीं हुआ तो टेंशन बंदर वाले केस में टेंशन या नॉर्मल नॉर्मल हो जाएगा, या वेट जो चाहे बोलो, M G minus A, M G minus A हो जाता है, जी इफेक्टिव की वैल्यू जी माइनस ए हो जाती है। नीचे एक्सेलरेशन ऐसे आया तो टेंशन नॉर्मल जो भी बोलो बेटा, ये हो जाता है M G plus A, sorry उल्टा कर दिया, ऊपर जाता है तो जी प्लस ए हो जाता है, नीचे जाता है तो M G minus A, M G minus A हो जाती है वैल्यू। सिंपल सिंपल सवाल होते हैं, कुछ टफ नहीं होता है इसमें, एकदम आसान से सवाल होते हैं। ठीक है, डायरेक्ट सवाल हो जाते हैं। ऊपर जाओगे भारी हो जाओगे एम जी प्लस है, नीचे आओगे हल्के हो जाएंगे एम जी माइनस ए से, तो डायरेक्ट सवाल होते हैं, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आती है बच्चों। क्लियर है बच्चों बात ये बताओ, इसमें कोई प्रॉब्लम तो बताओ। तो बड़े आसानी से वाले सवाल सॉल्व हो गया। ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं सवाल में, डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं। ऊपर जाओगे भारी हो जाओगे, नीचे जाओगे हल्के हो जाओगे। आप देखते हो झूले वूले वो बोट वोट गोल गोल वाले सब पे फील, फील करते हैं चीजें अपन। अगला है नो स्लिप स्लोप या एक्सेलरेटिंग पेंडुलम, दोनों केस में क्या होता है बेटा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है। या मास एम है, एक्सेलरेट ए कर रहा हूँ, ये नहीं स्लिप हो रहा है, या सेम क्वेश्चन टेंशन में आ जाता है कि एक्सेलरेशन हो रहा है कार के अंदर, थीटा बताओ। तो दोनों में आप लामी आंटी से सॉल्व कर सकते हो। टेन थीटा वी की वैल्यू निकालोगे तो वही आ जाएगी एक्स अपॉन में वाई, इधर ए लगेगा माँ, इधर एम जी लगेगा, तो वो ए बाई जी हो जाएगी। या सिंपल टर्म्स में बोलो तो आप ए बराबर G tan theta, one of the most important formula of entire physics बन जाता है। इस केस में ना ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, स्लिप नहीं होगा, और उसमें नॉर्मल की value M G by cos theta निकल के आ जाती है सॉल्व करके। ये डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट कर सकते हो। इसमें भी टेंशन की value M G by cos theta आ जाएगी अगर आप सॉल्व करोगे तो। सेम सवाल है, या एम जी सेक थीटा भी बोल सकते हो आप चाहो तो। डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं ये वाले, तो बहुत ईजीली सवाल सॉल्व हो जाते हैं। ये वाला सेकंड केस बनता है सूडो का। फिर टाइप टेन आता है, सेकंड या थर्ड केस सूडो का था। पहला मंकी और लिफ्ट वाला होता है, ये होता है, थर्ड होता है बलून ऊपर नीचे वाला केस। ठीक है, इस केस में क्या होता है बेटा, एक बलून होता है, ठीक है, जिसका अभी ऊपर एक्सेलरेशन होता है ए, मास कुछ एम होगा, ठीक है, एम, इससे कुछ मास निकाल लिया डेल्टा एम, ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा, इसका एक्सेलरेशन नीचे ए हो जाएगा, ठीक है, एम टू मास, कुछ मास निकाल लेते हैं, मास निकाल लिया तो ऊपर के नीचे आ जाता है, ठीक है, तो पूछते हैं कितना मास निकाला होगा, तो इसकी वैल्यू निकल कर आती है टू एम जी अपॉन में G plus two M A upon में जी प्लस ए, ऐसा वैल्यू निकल के आती है डेल्टा एम की। सॉल्विंग कैसे Pseudo-Force से सॉल्व होते हैं बेटा। ऊपर की तरफ वाले इक्वेशन बनाऊंगा तो अभी जो यहाँ पर ऊपर फोर्स लग रहा होगा कुछ बॉयंसी का, ऊपर फोर्स लग रहा होगा, इस केस में फोर्स क्या है, ये है एम वन, ठीक है, इंटू ऊपर गया तो जी प्लस ए बराबर, ये कुछ माइनस एम वन माइनस इसको जो हटाए इसको एक्स मान लो, या एम माइनस एक्स इसको एम ही ले लेते हैं, इस मास को एम वन की जगह एम ले लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या जाएगा जी माइनस ए, बस सॉल्विंग का होता है, उसके बाद कुछ नहीं। नीचे एक्सेलरेशन नहीं हुआ तो जी इफेक्टिव जी माइनस ए हो गया, तो डायरेक्ट डायरेक्ट सॉल्विंग होती है, डायरेक्ट से आंसर निकल के जाता है। M G plus M A, आपको एक्स की वैल्यू निकालनी होती है, M G minus A minus X into G minus A, M और एक्स मल्टीप्लाई कर दिए, यहाँ पे ये M G minus M A हो जाएगा, M G minus M A हो जाएगा, एम जी एम जी कट जाएगा, इधर आके टू एम ए हो जाएगा, टू एम ए, और ये अपना G minus A is equal to X और नीचे जी माइनस ए जा रहा है। अरे कुछ गड़बड़ कर दिया क्या मैंने, रुको, सॉरी उल्टा लिख दिया सवाल। पहले एक्सेलरेशन ए नीचे होता है, बाद में ही ऊपर हो जाता है, हल्का हो गया तो ऊपर चला जाएगा ना, तो यहाँ जी प्लस ए आता है और यहाँ जी माइनस ए आता है, ठीक है। बाकी सॉल्विंग सेम है, ठीक है। हाँ अभी सही हो जाएगा ये सवाल, इधर ये जी प्लस है, जी प्लस, हाँ अब सही हो जाएगा। सॉल्व करोगे तो ये एम जी की एक्स की वैल्यू निकल कर आ जाएगी, दो माह अपॉन में जी प्लस है। तो ये डायरेक्ट सवाल होता है, चार चार टाइप के सवाल आते हैं Pseudo-Force में, और ये एनएलएम का टाइप टेन खत्म हो जाता है। आसान है एनएलएम, ज़्यादा मुश्किल नहीं है बेटा, इजी इजी टॉपिक होते हैं। अगला देखो Spring Force के ऊपर चार साइड के सवाल आते हैं। तो डायरेक्ट आ जाता है कि जब कभी भी टेंशन की जगह आपने क्या रख दी, स्प्रिंग डाल दी, तो कुछ नहीं, जो टेंशन की वैल्यू एम जी आ रही थी और टेंशन की जगह अब एम जी जो है वो के एक्स आ जाएगा, Spring Force, एक्स कितना खींचा या दबा, कंप्रेशन या एक्सटेंशन, एक्स Equilibrium की वैल्यू एम जी बाय के आ जाती है, या फोर्स अपॉन में के। सिंपल सवाल होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होते। अगले इसमें आता है Combination और स्प्लिटिंग के सवाल। तो जब भी आप सीरीज में कॉम्बाइन करते हो स्प्रिंग को, तो के इफेक्टिव के स्प्रिंग क्या हो जाता है बेटा, सीरीज का निकल के K one K two upon K one plus K two, और ये इन्वर्स एडिशन होता है, वन बाय के सीरीज का one by K one plus one by K two and so on चलते जाती चीज़ें। वहीं पे जब आप पैरेलल में, पैरेलल ऐसे भी हो सकता है बेटा, और दो उल्टी साइड से पकड़ते हैं तो भी पैरेलल ही कहलाता है, के पैरेलल डायरेक्ट ऐड हो जाता है, सो ऑन, ठीक है। और जो स्प्रिंग को अपन क्या करते हैं, स्प्लिट कर देते हैं अलग अलग। तो सिंपल रूल होता है बेटा, जितनी छोटी स्प्रिंग, छोटा छोटी स्प्रिंग का के बड़ा हो जाता है। तो आपने स्प्रिंग को अगर दो हिस्से में तोड़ दिया तो ये टू के टू के हो जाएगा, ठीक है। तीन में तोड़ दिया थ्री के थ्री के थ्री के हो जाएगा। सिंपल रूल ने अगर स्प्रिंग को तोड़ा एक्स टू वाई रेशो में, टोटल लेंथ थी, तो यहाँ पे जो इसका के हो जाएगा हो जाएगा K into X plus Y by X, इसका क्या हो जाता है K into X plus Y by Y.
ठीक है। और कई सवाल आते हैं स्प्रिंग को आधा तोड़ के पैरेलल कर दिया तो चार टाइम्स हो जाता है बेटा। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। स्प्रिंग थी के की, इसको तोड़ा, टू के टू के हो गया, और फिर इन दोनों को पैरेलल में जोड़ दिया तो टू के प्लस टू के फोर के आ जाता है। तो ये बड़ा फेमस क्वेश्चन होता है। ऐसे स्प्रिंग के अगर आपने एन हिस्से करके एनओ, एनओ को पैरेलल जोड़ दिया तो वो एन का स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। तो बड़ा फेमस क्वेश्चन होते हैं। अगला आखिरी स्प्रिंग का होता है Cutting of String. इसमें क्या होता है, एक स्प्रिंग होती है और यहाँ पर कुछ भी यहाँ पे टेंशन कुछ टी होती है, या इसे काट देते हैं स्ट्रिंग को, Cutting of String या स्ट्रिंग का सवाल जो होता है काट देते हैं, तो उसमें सडन चेंज नहीं आता बेटा। क्या होता है इसमें स्प्रिंग अगर यहाँ पे लेट से ये एम था, ये टू एम था, तो यहाँ पे अभी टेंशन क्या थी, थ्री एम जी थी, सेम रहेगी कटिंग के बाद भी। इसका तो एक्सेलरेशन जी हो जाएगा, बस ये झटका आएगा ऊपर, ये बराबर क्या जाएगा, टेंशन जो काटो अपॉन में मास। कितने कटी बेटा इसमें, एम जी कटी और मास इसका टू एम है। तो ऐसे आप एक्सेलरेशन आ सकते हो कैसे झटके से ऊपर आएगा, पर ऑन स्पॉट इसके अंदर स्प्रिंग के अंदर ऑन स्पॉट चेंज नहीं होता। स्प्रिंग में no on spot change, but acceleration आ जाता है बेटा, ठीक है। स्ट्रिंग में ऑन स्पॉट चेंज हो जाती है चीजें। तो इतने सवाल बनते हैं। अगले कंस्ट्रेंट टाइप क्वेश्चन आते हैं, उसमें स्ट्रिंग पुली कंस्ट्रेंट डायरेक्ट होता है बेटा, क्या कि आपको टे, तो टेंशन पता होना चाहिए, सेम धागे में सेम टेंशन है, यहाँ टी और यहाँ टी, तो यहाँ टेंशन टू टी हो जानी चाहिए। और अगर अपन बात करें एक्स वाई जेड, एक्स, ये एक्स वाई जेड क्या हो सकता है, एक्सेलरेशन, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट, तो जेड बराबर x plus y by two होता है। तो ये डायरेक्ट कंस्ट्रेंट होता है स्ट्रिंग पुली के। इसमें फिर अगला टाइप का सवाल आता है, दो टेंशन दो मास। ये सवाल इस तरीके के होता है, एक मास है फिर बहुत सारी अलग अलग टेंशन ऐसे लगाकर यहाँ अलग अलग ऐसे मास डाल दिया, या ऐसा एक मास है दूसरा ऐसा मास है, ऐसे अलग अलग टेंशन यहाँ यहाँ ऐसे करके दो, बस एट द एंड दो मास होने चाहिए। या ऐसा है यहाँ पे एक पकड़ा हुआ ऐसा गोल घुमा कर आके एक मास डाल दिया, या ऐसा है कि एक तरफ ऐसा है और यहाँ पे चले जा रही है चेन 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 चले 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 जा रही है, रुक गया रुक गया रुक गया, ये रुक गया, यहाँ पे एक मास आ गया। सब केस को सॉल्व करने का तरीका क्या होता है बेटा, देखो सिंपल सी बात है, जिसकी अगर mass into one into T one, tension जो उस पर लग रही है बराबर mass into two T two, direct सवाल हो जाता है। इसमें देखो यहाँ टेंशन टी है, मास एम है, यहाँ टू टी हो जाएगी, फोर टी हो जाएगी, एट टी हो जाएगी, एट टी, इसका मास एम टू ले लो तो आ, इसका मास एम वन ले लो तो टी इंटू एम वन, ठीक है, सॉरी एम वन नहीं एक्सेलरेशन, सॉरी मास फॉर्मूला गलत लिख दिया, acceleration one, acceleration velocity displacement कुछ भी लिख सकते हो आप कंस्ट्रेंट में हमेशा। तो मैंने बोला यहाँ पे टी इंटू इसका ए वन बराबर इसका एट्टी इंटू ए टू, तो आप बोल सकते हो ए वन जो है eight times of A two होगा। टेंशन आठ गुना बढ़ गई तो ये उल्टे वाले का एक्सेलरेशन आठ गुना होगा। सब सवाल ये इसी तरीके से होते हैं वाले सारे के सारे। फिर अगला आखिरी टाइप का सवाल आता है, कंस्ट्रेंट है velocity along the last second type का होता है अलोंग the thread. कोई भी यहाँ वी स्पीड से जा रहा है और यहाँ धागा बंधा है, तो ये थीटा एंगल पे, तो यहाँ स्पीड इसकी वी कॉस थीटा हो जाती है। हमेशा धागे के अलोंग करते हैं बेटा, ये मोह मोह के धागे वेलोसिटी का कॉस थीटा लेके निकले, ठीक है, हमेशा याद रखना। इसमें ये वाले सवाल आ जाते हैं, ऐसे यहाँ पर ऐसे यहाँ पर करके ऐसे आधा दिल बना देते हैं, चिड़िया की आँख और नाक मुंह और ये एक और कर देते हैं। तो इसकी स्पीड अगर वी है, हमेशा याद रखना है थीटा थीटा होता है, तो इनकी speed v by cos, v cos theta होती है, सॉरी we हमेशा डिवाइड होगा, हमेशा वी की स्पीड डिवाइड होती है। तो सिंपल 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 सवाल होते हैं वाले। अगला स्लाइडिंग रॉड वाला कांस्टेंट होता है। इसमें ऐसा होता है कि रॉड ऐसे स्लाइड कर रही है, अगर यहाँ स्पीड v है तो यहाँ speed v by tan theta होती है इस साइड की, या ऐसा यहाँ पे फिक्स वेज है, ऐसा यहाँ पे ये रॉड स्लाइड करके आ रही है, तो इसकी स्पीड अगर v है तो इधर ये v by v by वो सेम होता है, v by tan theta हो जाती है स्पीड। तो डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं स्लाइडिंग रॉड के बेटा, बहुत टफ सवाल नहीं होते, सिंपल सवाल होते हैं। अगला है Atwood Machine या स्ट्रिंग पुली सिस्टम बेटा। इसमें डायरेक्ट याद रखना, अपन सारे केसेस देख रहे हैं फटाफट से। देखो डायरेक्ट एक तो ये वाला केस हो जाता है, तो पहले म्यू पता होना चाहिए, reduce mass M one M two upon M one plus M two G होता है, काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा बेटा ये, इसका यूज डायरेक्ट होगा। तो देखो चालू करेंगे, सारे केसेस फटाफट लेते हुए चलेंगे। थीटा वन थीटा टू वाला केस ले लिया यहाँ पे से M one M two mass है, ठीक है। डायरेक्ट वाला केस ले लिया, सबसे फेमस वाला केस हो जाता है M one M two mass का, ठीक है। एक ऐसा ऐसा बैठा हुआ केस ले ले, तीन केस लेके चल लेते हैं फटाफट अभी के लिए। ये M one M two mass ले लो, ठीक है। तो डायरेक्ट सवाल क्या होता है, टेंशन हमेशा क्या दिया जाता है, देने का तरीका होता है two mu mu g, tension में जी नहीं आता, सॉरी म्यू में जी नहीं आता, mu g sine theta one plus sine theta two, tension आ जाती है। इसमें टेंशन थीटा दोनों साइड के नाइन्टी हो जाएंगे जब भी लटका हुआ है, तो वन और sine ninety ninety one one two mu g हो जाएगा। इसमें टेंशन थीटा नाइन्टी और जीरो, तो one sine three ninety one sine zero zero, तो ये म्यू जी हो जाता है। एक्सेलरेशन डायरेक्ट कैसे निकालते हैं, हमेशा स्लोप के साइड क्या लगता है, साइन थीटा लगता है। तो M two g sine theta two minus M one g sine theta one upon में M one plus M two. इसमें तो ऐसा कोई वो ही नहीं, डायरेक्ट कर देंगे, एक्सेलरेशन आ जाएगा M two g minus M one g upon में M one plus M two. और इसमें क्या कर देंगे, टेंशन बराबर सिर्फ जो नीचे लटका हुआ खींच रहे हैं, M two G upon में M one plus M two. और कभी कुछ ऐसा हो जाए कि बहुत से कि यहाँ से इसकी टेंशन बता दो, इस वाले की इसकी, तो फिर सूडो लगा देंगे। टेंशन नीचे अगर एक्सेलरेशन ए है तो एम जी प्लस ए कर देंगे उसका, जो भी इसका मास है उसके ऊपर की टेंशन, और इधर की टेंशन कहीं निकालना है तो एम जी माइनस ए कर देंगे अगर एक्सेलरेशन नीचे ऊपर की तरफ ए हो रहा है तो। तो ऐसे करके कोई भी टेंशन आप इस तरीके से निकाल सकते हो, और ए तो निकल कर ही आ जाएगा हमेशा डायरेक्टली बेटा। तो Atwood Machine में यही होता है। Variable Mass लास्ट टॉपिक होता है, इसमें डायरेक्ट कुछ सवाल आते हैं। डायरेक्ट सवाल क्या होता है, जो अपने पढ़ा था फोर्स बराबर D P by D T. अब अगर मास वेरिएबल हो गया, मास वेरिएबल हो गया इस केस में, तो मतलब ये फोर्स बराबर डीपी बाई डी टी का कोई सेंस डायरेक्ट मान नहीं लिख सकते आप, ठीक है। एक एक्स्ट्रा फोर्स होता है Variable Mass का, उसे बोलते हैं फोर्स Variable Mass, जो होता है minus V relative D M by D T. जब भी रॉकेट धुआं छोड़ रहा है, कुछ भी चीज छोड़ रहे हैं तो minus V D M by D T, force due to variable mass आता है। तो डायरेक्ट कई बार सवाल आ जाते हैं। D M by D T मतलब कभी भी दे रखा हो ना के जी पर सेकेंड है, मतलब वो D M by D T दे रखा है, तो ऐसे कई बार घुमा के सवाल पूछ लेते हैं आपसे, तो डायरेक्ट सवाल होते हैं, कोई मुश्किल नहीं होते। फर्दर इसमें डायरेक्ट सवाल के बाद सेकंड इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन के सवाल आ जाते हैं। फोर्स बराबर कुछ वी की पावर एन की प्रोपोर्शनैलिटी दे देते हैं, तो कुछ नहीं हो जाता, वी की पावर एन बराबर V D M by D T, फिर इधर उसको अगेन वैल्यू पुट करके इंटीग्रेट डिफरेंशिएट करके सॉल्व करना पड़ता है सवाल। थोड़ा सा वेरिएबल के सवाल भी यहाँ फंस जाते हैं, ईजी है, मुश्किल नहीं है। Disc in air में क्या होता है बेटा, दू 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 ऊपर क्या हो रहा है, बुलेट मारे या कुछ मारे ताकि हवा में लटकी रहे। एक बुलेट का मास है छोटा एम, एन बुलेट्स मारी है, तो कितना Variable Mass है D M by D T एक सेकंड में, M N by T. Speed bullet की वी है टकराने की, इससे बड़ा एम मैं बैलेंस बैलेंस करते हुए चल रहे हैं, तो बड़ा एम जी बराबर force due to variable mass, छोटा M N V by T, ठीक है। अगला Water leakage के सवाल आते हैं बेटा, इसमें क्या होता है, पाइप से पानी बाहर निकल रहा होता है, ठीक है, या टैंकर है, टैंकर टैंकर से पानी बाहर निकल रहा होता है पीछे से, नीचे का तो कोई सेंस ही नहीं बनेगा, नीचे होगा तो कोई फोर्स नहीं आता, ठीक है, पीछे से निकल रहा होता है। सब केस में D M by D T का वेरिएशन हो जाता है, तो density into d volume by D T रख सकते हो आप, ठीक है, या वेलोसिटी के टर्म में area into length, length upon time velocity से सॉल्व कर लेते हैं, तो इसकी वैल्यू निकल के रो है, वेलोसिटी निकल के आ जाती है, रो मतलब डेंसिटी। तो फोर्स जो लगता है इसमें क्या लगता है, V D M by D T बोल लो, या density into V into density into d volume by D T बोल लो, या रो ए वी स्क्वायर बोल लो। ये काफी फे, फेमस फॉर्मूला है रो ए वी स्क्वायर, ठीक है। तो इजी सवाल होता है बेटा, याद रखना। अगला सवाल आता है Falling चेन वाला, इसमें एक ही सवाल है फिक्स है, जैसे चेन गिर रही होती है, चेन की लीनियर डेंसिटी लैम्डा दे रखी होती है, थोड़ी पड़ी होती है, पूछते कितना गिरा कितना पड़ा, दोनों का फोर्स निकालना है। तो गिरने वाले का जो force due to variable mass होता है सॉल्व करके निकालोगे, जैसे लास्ट वाले का रो ए वी स्क्वायर निकल कर आया था, रो इंटू ए म्यू के बराबर होता है, लैम्डा के बराबर होता है लीनियर मास डेंसिटी के, या आगे वाले चैप्टर पढ़ाया भी है। तो यहाँ पे जो फोर्स आएगा लैम्डा वी स्क्वायर आ जाएगा, और यहाँ पे जो गिरा पड़ा फोर्स है ये जो है ये कितना है, इसका मास एम जी, ये गिरा, अगर एक्स लेंथ गिर गई है तो लैम्डा एक्स जी, ये एक्स डिस्टेंस गिर गया तो velocity under root two x g हो जाती है। इसको यहाँ पुट कर दो, टू लैम्डा एक्स जी आ जाएगा ये निकल के वैल्यू। तो टोटल फोर्स Variable Mass का और पड़ा हुआ वाले के कारण टोटल फोर्स ऑन टेबल जो लगता है कितना लगता है बेटा, वो लगता है थ्री लैम्डा एक्स जी या three m g x by L, total mass m. तो ये फेमस सवाल एस सी बी का सवाल है, एक ही सवाल है इस टाइप का, और इसका फिक्स सॉल्यूशन होता है, कुछ बहुत वेरिएशन में सॉल्यूशन भी निकल के आता है Falling चेन में। लास्ट टाइप का सवाल होता है बेटा रॉकेट प्रोपल्जन का सवाल। रॉकेट प्रोपल्जन में तीन ही सवाल बस फंसते हैं अपने। एक तो हॉरिजॉन्टल रॉकेट चल रहा है, ठीक है, तो V D M by D T जो फोर्स लग रहा है रॉकेट का, उसके कारण मास इंटू एक्सेलरेशन आ गया। सेकंड बनता है रॉकेट का ऐसा ऊपर ऊपर एक्सेलरेशन ये हो रहा है, तो V D M by D T बराबर एम जी प्लस ए हो जाएगा, सूडो लगा दिया। और जिसे बोलते हैं जस्ट लिफ्ट करने के लिए सवाल, जस्ट लिफ्ट करा है मतलब एक्सेलरेशन जीरो मान लो, सिर्फ जी ग्रेविटी को अपोज कर दो, तो V D M by D T बराबर एम जी निकल के आ जाता है इसमें। फोर्स बैलेंसिंग है और कुछ नहीं बेटा, दैट्स इतने ही सवाल बनते हैं आपको पूरे एनएलएम के अंदर। Thank you very much. सिर्फ कुछ ज़्यादा कुछ अपन सी एकदम शॉर्ट में सारे फॉर्मूले सारे टाइप्स के क्वेश्चन बने जो एनएलएम में बन सकते हैं, ठीक है। अब सेम ऐसा वीडियो एक फ्रिक्शन का बना दूंगा मैं, फ्रिक्शन का बना दूंगा, सर्कुलर, हर टॉपिक का बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मोशन इन प्लेन का ऑलरेडी बना चुका हूँ, मोशन इन स्ट्रेट लाइन का भी बनाना बचा हुआ है, ठीक है। तो सब तो ऐसे करके एक टॉपिक हो जाएंगे। समझ में आया, मजा आया, चाहिए और तो बताओ ऐसे और आपको चाहिए हो तो चीजें। ये सिर्फ उसके लिए कि यार सब कुछ नहीं पढ़ना, क्वेश्चन करने का टाइम सिर्फ फटाफट से आधे घंटे में देख के जाना है, तो एकदम फटाफट है बिल्कुल। उसके लिए जिसको ऑलरेडी पढ़ा हुआ रिवीजन है, प्योर रिवीजन है, no concept no basic, only revision. पढ़े हुए को एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आते, फटे फॉर्मूला याद हो जाएंगे। खुद नहीं कर पा रहे देख लो खोल के, भाई बैठा है और टेंशन ना लो, भाई बैठा है यार सब करवा देगा। बाय बाय, लव यू।